दोस्तों PCS ACADEMY में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। और दोस्तों सबसे पहले तो आप PCS ACADEMY को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल पर जैसे यूट्यूब पर आप डालेंगे PCS ACADEMY तो इस तरीके से खुलकर आएगा और इस लाल बटन पर, सब्सक्राइब वाले बटन पर इस तरीके से जो चीज़ें हैं, ठीक है, सब्सक्राइब बटन के बाद में बेल बटन को आप लोग ज़रूर प्रेस करिए और वो भी ऑल में आप लोगों को सेट करना है, जिससे टाइम पर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे, ठीक है। और UP PCS mains 2022 और 23 के लिए बैचेस चल रहे हैं, तो जो लोग भी अपना इच्छुक हों ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ज्वाइन करने के लिए जो नंबर है nine one four double zero eight five one seven eight, इस नंबर पर मैसेज करके आप लोग जानकारी ले सकते हैं। आइए शुरू करते हैं।
चलिए, आज का जो एसे है, निबंध है, उसको आप लोगों को 700 वर्ड में लिखना है, ठीक है। जो एसे लिखने को आएगा आपको UP PCS mains में तो 700 वर्ड में ही आएगा, तो 700 शब्दों में आप लोगों को इस निबंध को लिखना है। तो लगभग 7 पेजेस में आपको इस निबंध को लिखना है, ठीक है। अब देखिए, जो आज का निबंध है उसको लिखने से पहले जैसे आपकी हैंडराइटिंग दोस्तों अच्छी होनी चाहिए, पढ़ने योग्य होनी चाहिए, ग्रामर की गलतियां नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और कोटेशन ध्यान रखिए, जो अच्छी लाइंस हैं, कोटेशन है, अगर अच्छे कोटेशन का आप लोग उपयोग करते हैं तो आपका जो एसे है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। और क्या है कि जैसे जो आप लिखते हैं, जो प्रश्न है, प्रश्न में डेटा का प्रयोग भी होना चाहिए। डेटा का प्रयोग करने से आप लोगों को क्या होता है कि जो आपका एसे होता है उसमें एक मौलिकता आती है और जो आप कहते हैं किस आधार पर कह रहे हैं उसका भी विश्लेषण होता है। एग्जामिनर समझना चाहता है, देखता है कि जिस स्टूडेंट ने जो चीज़ें बताई हैं उसके, उसका जो उसने आधार दिया है वो एक डाटा दिया है, ठीक है, अपनी बात को पुष्टि प्रदान करता है, ठीक है। तो आज का जो एसे है दोस्तों, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। और फसल देखिए, हमारे यहाँ जो फसलें हैं, फसलों के माध्यम से ही किसानों की आय होती है। अब अगर सोच कर देखिए कि अगर ये किसानों की आय ही ना हो या फसल ख-, खराब हो जाए, देखिए फसल कब खराब होती है, हो सकता है बुआई के समय ख़राब हो जाए, ठीक है। तो फसल का नुकसान कई तरीक़ों से होता है कि जैसे जिस समय बुआई होती है उस समय अगर कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए तो ऐसी स्थिति में होती है। बुआई जब जिस समय फसल खड़ी होती है, मतलब पक चुकी होती है, उस समय अगर नुकसान हो जाता है और फसल के बाद भंडारण व्यवस्था में 2 हफ्तों तक अगर कोई ऐसी दिक्कत होती है तो ये चीज़ें फसल बीमा योजना का आपको लाभ मिलता है, ठीक है। तो दोस्तों, हमारे यहाँ प्राकृतिक आपदाएँ आती भी रहती हैं और इस समय पूरे देश में लगभग बाढ़ की स्थिति बनी हुई है कई राज्यों में। तो यह पूछा जा सकता है, काफ़ी बहुत अच्छी योजना है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ठीक है। तो यह सारी की सारी चीज़ें, जैसे देखिए कोई भी कार्य किया जाता है, जैसे फसल का बीमा किया जा रहा है या वित्तीय सहायता प्रदान की जा रही है फसल नुकसान के लिए, तो कहीं ना कहीं वो कारण है कि जिसकी वजह से ये चीज़ें लाई जा रही हैं। कारण क्या है? बहुत सारी चीज़ें हैं और बहुत सारे जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं उनसे इनकी रक्षा मिलती है और जो किसान है, किसानों को एक जैसे एक आय की सुनिश्चितता भी की जाती है सरकार के द्वारा कि जैसे उनकी जो बेसिक चीज़ें हैं वो फसल से ही प्राप्त होती हैं। अब अगर सोच कर देखिए कि अगर किसी एक किसान की जो जीवन निर्वाह है वो केवल कृषि पर ही आधारित है, तो ऐसे में क्या होगा, उसका जो परिवार का पालन पोषण है वो भी अच्छी तरीके से नहीं होगा, बच्चों की पढ़ाई लिखाई और बहुत सारी चीज़ें इफ़ेक्ट में आएंगी, ठीक है, उनको प्रभावित करेंगी। तो ऐसे में क्या होगा कि उसकी जो सामाजिक आर्थिक स्थिति है उस पर भी बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो यह एक बहुत बड़ा, जैसे मान लीजिए फसल उत्पादन होता है तो इसका योगदान जीडीपी में भी मिलता है, तो हर तरीके से नुकसान है। तो इसलिए फसल बीमा योजना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। तो अब देखते हैं दोस्तों इसकी शुरुआत कब की गई थी। तो शुरुआत की गई थी इसकी 13 जनवरी 2016 को इसकी शुरुआत की गई थी। तो इसमें क्या था कि जैसे किसानों को क्या होगा कि सभी खरीफ फसलों के लिए जो है 2% आपको प्रीमियम भुगतान मिलेगा। रबी की फसलों के लिए 1.5% प्रीमियम भुगतान मिलेगा और बागवानी फसलों के लिए क्या होगा कि 5% प्रीमियम भुगतान दिया जाएगा। फसल जो आपकी फसल है, क्रॉप है, तो जो फसल नुकसान पर पूर्ण बीमित राशि दी जाएगी, ठीक है। और इसमें जैसे है क्या कि इस योजना में जो प्रावधान है कि फसल काटने का डेटा एकत्र किया जाएगा और इसको अपलोड किस माध्यम से, जैसे इसकी निगरानी जो होगी वो स्मार्टफोन के माध्यम से अपलोड कर सकते हैं, रिमोट सेंसिंग जो ड्रोन होते हैं और जीपीएस का तकनीक का प्रयोग इसमें किया जाएगा, ठीक है। इसका नियंत्रण या क्रियान्वयन एजेंसी कौन सी है, तो इसमें भारतीय कृषि बीमा कंपनी द्वारा इसका क्रियान्वयन या नियंत्रण किया जाएगा इस योजना का, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या है कि इसमें जो आवंटन किया गया था 2016-17 में, तो बजट में उस समय आवंटन जो किया गया था पच-, पाँच सौ पचपन ठीक है, पाँच पाँच हज़ार पाँच सौ पचास करोड़ रुपए इस इस योजना में आवंटित किए गए थे। ठीक है, तो ये कुछ प्रावधान थे इस योजना से संबंधित। अब देखिए उद्देश्य क्या है, जैसे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के उद्देश्य क्या है। उद्देश्य, पहला उद्देश्य की जब हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर प्राकृतिक आपदाएँ, कुछ भी हो प्राकृतिक आपदाओं के रूप में, जैसे ओलावृष्टि है, बवंडर है और बाढ़ है, सूखा है, और फसल को जिस तरीके से प्राकृतिक रूप में कोई भी चीज़ नुकसान करती है तो वो सारी चीज़ें प्राकृतिक आपदाओं की आती हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या है, प्राकृतिक आपदाओं से बचाना। फसल बीमा योजना का मतलब जो क्षतिपूर्ति होती है, ठीक है, उसको देना किसानों को, प्राकृतिक आपदाओं से जो क्षति होती है उसकी भरपाई करना। कीट और रोगों से नुकसान की स्थिति में भी जो पैसा है वो दिया जाता है। जैसे मान लीजिए कि फसल, खड़ी फसल है और पकी हुई फसल है, उसमें कीट लग जाते हैं, ठीक है, या कोई रोग लग जाता है, तो ऐसी स्थिति में क्या है, ऐसी स्थिति में एक सहायता के रूप में, वित्तीय सहायता के रूप में दिया जाएगा किसानों को। और क्या है कि फसल को बीमा किया जाए, फसल का बीमा किया जाएगा और बीमा कवरेज दिया जाएगा और वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी किसानों को। क्या है इसका उद्देश्य, और क्या है कि जो किसानों की एक मिनिमम इनकम है तो उसको एक स्टेबिलिटी प्रदान करना, स्थायित्व तो प्रदान करना, ठीक है, कि कम से कम उनकी जो मिनिमम जो आय है उसको सुनिश्चित किया जाए। ऐसा ना हो कि फसल के मतलब जैसे मान लीजिए एक किसान है, अब किसान एक फसल से मान लीजिए दस हज़ार रुपये कमाता है, ठीक है, अब उसकी खड़ी की खड़ी फसल अगर बर्बाद हो जाती है तो उसका जो आय होगी वो तो जीरो हो जाएगी ना। तो ऐसी स्थिति में सहायता देती है सरकार फसल बीमा योजना के माध्यम से। और क्या इसके उद्देश्य हैं, और उद्देश्यों में जो हम लोग देखते हैं तो कृषि में किसानों को नवाचार, देखिए इनोवेशन जो एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर में जो फार्मर्स हैं उनको इनोवेशन से रूबरू कराना, ठीक है, इनो एक इनोवेटिव आइडियाज़ के माध्यम से कृषि को, कृषि कार्य जो हैं उनको करना और आधुनिक पद्धतियों को अपनाने के लिए भी किसानों को प्रोत्साहित किया जाता है। अब ऐसा नहीं कि जो परंपरागत कृषि है और जो झूम कृषि है, ऐसी कृषियों को जो लोग पहले से करते चले आ रहे हैं तो ऐसी कृषियों को आगे ना बढ़ावा मिले, अच्छी कृषियों को, एक वैज्ञानिक कृषि को, आधुनिक कृषि को बढ़ावा मिल सके, ठीक है। और क्या है कि जैसे जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसमें जो ऋण प्रवाह को सुनिश्चित करना, कि जैसे भाई यहाँ पर एक ऋण प्रवाह को भी सुनिश्चित किया जाता है सरकार के द्वारा। और क्या है इसका उद्देश्य फसल बीमा योजना का कि जैसे जो जीवन निर्वाह है, जीवन निर्वाह हेतु प्रोत्साहन देना, कि जैसे उसकी जो एक जी आजीविका है तो उसको प्रोत्साहित करना। अब सोच कर देखिए कि अगर व्यक्ति के पास में वो किसान है, बहुत गरीब किसान है, अब उसके पास में अगर जो फसल थी, फसल ख़राब हो जाती है तो उसको जीवन निर्वाह करने के लिए पैसे नहीं रहेंगे या पैसे नहीं आएंगे, तो ऐसी स्थिति में क्या है, यह जीवन निर्वाह हेतु प्रोत्साहित करता है और उनको सहयोग देता है। और क्या है कि किसानों की कृषि परिस्थितियों को बेहतर करना, कि जैसे अब मान लीजिए एक मौसमी फसल की अगर कोई फसल नष्ट हो जाती है तो अब सोच कर देखिए कि उसको पैसा नहीं आएगा तो अगली फसल भी उस पर भी प्रभाव पड़ेगा, उस पर जो बीज लाने होंगे और जो रोग कीटनाशक दवाइयाँ होंगी और सिंचाई के साधन, हर तरीके से जो खर्चा आता है वो वह नहीं कर पाएगा। तो ऐसी स्थितियों में अगर वो सहायता, ऐसी स्थिति में कि जब किसान की विषम परिस्थिति है और उस समय सरकार एक वित्तीय सहायता या बीमा के, बीमा बीमित सहायता के रूप में अगर एक वित्तीय सहायता प्रदान करता है तो उसको आगे भी भविष्य में भी, जैसे मान लीजिए छः महीने के बाद भी अगर उसको दूसरी फसल उगानी है तो उसके लिए वह सहायता प्रदान करती है। कौन सी फसल बीमा योजना, ठीक है। अब देखिए कवरेज इसमें किसको किसको प्रदान किया गया है कि जैसे जो, ठीक है, कवरेज में कि जहाँ तक हम लोग बात करते हैं इस योजना के तहत, तो जैसे जो पट्टेदार हैं, जोतदार हैं और सभी किसानों को इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। गैर ऋणी किसानों को है क्या कि गैर ऋणी, जैसे ऋणी किसानों को तो इसमें शामिल ही किया जाएगा, और गैर ऋणी किसानों को क्या होगा कि जैसे भूमि रिकॉर्ड अधिकार दिखाना होगा या भूमि कब्जा प्रमाण पत्र उनको दिखाना होगा इस योजना का लाभ लेने से पहले। और क्या है कि जो लोग मौसमी कृषि कार्य करने वाले सभी किसानों को भी लाभ दिया जाएगा इस योजना के माध्यम से। और क्या है, गैर ऋणी किसानों के लिए ये योजना वैकल्पिक होगी कि मतलब ऑप्शनल होगी, वो चूज़ करना चाहें, मतलब इसका लाभ लेना चाहें तो ले सकते हैं, नहीं लेना चाहते तो नहीं ले सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, अगर वो लेना चाहते हैं तो उनको भूमि रिकॉर्ड और भूमि कब्जा प्रमाण पत्र ये सारी चीज़ें उनको दिखानी होगी। और क्या है कि इस योजना का कवरेज किनको मिलेगा, तो जो एस सी एस टी हैं, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लोग, महिला किसान जो हैं, इनको अधिकतम कवरेज देने पर बल दिया जा रहा है सरकार के द्वारा। इस योजना जो फसल प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, इसके माध्यम से जो कवरेज है वो कवरेज जो दिया जा रहा है वो एस सी, एस टी और महिला किसानों को अधिकतम प्रोवाइड करने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है। अब जब फसलों की बात कर लेते हैं कि फसलों का कवरेज कौन-कौन सा है, तो फसलों की कवरेज की जब हम लोग बात करते हैं तो इसमें खाद्य फसलें जितने भी हैं जैसे बाजरा, दालें, धान और ये सारी चीज़ें, तिलहनी फसलें भी हैं, रबी, खरीफ, ठीक है। खरीफ की फसल पर 2% का बीमा होगा, ठीक है, और जो रबी की फसल है उस पर 1.5 का, और वार्षिक वाणिज्यिक बागवानी फसलें जितनी भी होती हैं तो इस पर आपको जो मिलेगा वो 5% का बीमा दिया जाएगा। तो ये सरकार की तरफ से बहुत ही अच्छी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है। चलिए आगे देखते हैं। अब जोखिम की बात करते हैं तो इसमें कौन-कौन से जोखिमों को शामिल किया जाएगा, कौन-कौन से जोखिमों को नहीं शामिल किया जाएगा इस योजना में। जैसे बताया गया है कि इस योजना के माध्यम से कौन-कौन से जोखिम इसमें आएंगे और कौन-कौन से जोखिम नहीं आएंगे, कौन-कौन सी आपदाएं इसमें शामिल होंगी और कौन-कौन सी चीज़ें नहीं शामिल होंगी, इन सारी चीज़ों को भी इस योजना में बताया गया है, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट यही है कि अगर कोई जोखिम आता है बारिश, जैसे मान लीजिए बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है और उससे कोई फसल नुकसान हो जाता है या बुआई के पहले या बुआई के बाद, तो प्रतिकूल मौसम परिस्थितियों में तो इन सारी चीज़ों में कवर दिया जाएगा। खड़ी फसल, जैसे ये देखिए, ये तो होता है कि आपको बारिश की वजह से जैसे, अ, खड़ी फसल है, और एक होता है फसल जिस समय लगा रहे होते हैं तो उस समय अगर जैसे धान की फसल है तो धान की फसल के लिए पानी की आवश्यकता होती है ना, मौसमी परिस्थितियाँ होती हैं। तो अगर सोच कर देखिए कि मौसमी परिस्थितियाँ तो मिल गई, लेकिन अगर पानी नहीं मिलता है तो धान की बुआई हो सकती है, लगाई नहीं हो पाएगी। तो ऐसी स्थिति में क्या है, जो बारिश है और अगर पानी नहीं मिला इसकी वजह से फसल सूख जाती है या लगाई में दिक्कत आती है तो ऐसे में दिया जाएगा, ठीक है। खड़ी फसल में क्या है कि जैसे खड़ी फसल में सूखा मार जाता है, ठीक है, और प्राकृतिक आग लग जाती है या बाढ़ की स्थिति आ जाती है या कोई अकाल पड़ जाता है या बिजली कड़क जाती है, बिजली की वजह से बिजली गिर जाती है फसल पर, या कोई कीट रोगी मतलब कीट लग जाता है या रोग लग जाता है या कोई बहुत बड़ी आंधी या बवंडर आ जाता है या तूफान आ जाता है बहुत बड़ा जिसकी वजह से फसल नष्ट हो जाती है, या ओले पड़ जाते हैं या कोई चक्रवात आ जाता है, तो इन सारी चीज़ों में खड़ी फसल का बीमा को सुनिश्चित किया जाएगा, इसको कवर किया जाएगा। अब कटाई के बाद क्या है कि कटाई के बाद फसल को अधिकतम 2 सप्ताह मतलब 14 दिनों तक अगर उस फसल में कोई दिक्कत आती है तो इस बीमा जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है तो इसके माध्यम से उन किसानों को लाभ मिलेगा, ठीक है, जिनकी जो फसल है खराब हुई है। अब देखिए कौन सी स्थितियों में यह जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है वह लाभ नहीं मिलेगा, ठीक है। तो लाभ जोखिम पर बीमा नहीं होगा, ऐसी कौन-कौन सी परिस्थितियां हैं। जैसे मान लीजिए युद्ध की कोई ऐसी स्थिति हो जाती है जिसमें फसल नष्ट हो जाती है, तो ऐसे में इस योजना का लाभ नहीं लिया जा सकेगा। परमाणु जो जोखिम हो जाता है कि मतलब जैसे परमाणु का कोई हादसा हो जाता है तो इस पर कोई जोखिम मतलब बीमा नहीं मिलेगा, वित्तीय सहायता नहीं मिलेगी। कोई दंगा हो जाता है, मान लीजिए ये एक एरिया है, अब यहाँ पर फसल है और जो दंगे में लोग हैं उन लोगों की वजह से अगर कोई फसल नष्ट हो जाती है तो ऐसे में आपको इस बीमा का ये जो फसल बीमा योजना है इसका लाभ नहीं मिलेगा। और कौन सी है कि जैसे दुर्भावनापूर्ण क्षति, जैसे कोई व्यक्ति ही पैसा लेने के लिए जैसे उसकी फसल नहीं सही हुई और वह जानबूझकर अपनी ही फसल को जला देता है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, जो फस-, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है इसको इसका लाभ नहीं मिल पाएगा। चोरी की स्थिति में फसल चोरी हो जाती है तो ऐसी स्थिति में भी जो फसल बीमा योजना है उसका लाभ नहीं लिया जा सकता। और क्या है कि जैसे घरेलू या जंगली जानवरों द्वारा अगर नुकसान कर दिया जाता है तो ऐसी स्थिति में भी जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का लाभ है उस वह नहीं मिलेगा। जैसे देखा भी होगा बहुत से जानवर हैं और जंगली जानवर हैं तो वो फसलों में जैसे दौड़ते भागते एक झुंड के रूप में फसलों के बीच से निकलते हैं तो फसल बर्बाद कर देते हैं। अब जैसे इनमें धान की फसल है, गेहूं की फसल है और गन्ने की फसल है, तो ऐसी फसलों को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। मटर की फसल है, हर एक चीज़ की फसलों में अगर कोई जानवर है अगर बहुत तेज़ी से निकल जाता है और एक झुंड के झुंड में 50-60 का झुंड है तो ऐसे में पूरी की पूरी फसल नष्ट हो जाती है। दो तीन बार आ गए तो पूरी एक भी चीज़ वहाँ पर नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इन जोखिमों को इसमें जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है इसमें कवर नहीं किया गया है, ठीक है। अब देखिए कवरेज की सीमा क्या है, तो कवरेज की सीमा को हम लोग देख लेते हैं कि जैसे कवरेज की सीमा की जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों तो इसमें निर्धारण जो है, जैसे फसल बीमा योजना है तो इसमें निर्धारण कौन करेगा, जैसे जिला स्तरीय तकनीकी समिति द्वारा यह किया जाएगा। और वित्तीय मापन, जैसे जो वित्तीय जो हानि हुई है, ठीक है, कितना पैसा दिया जाना चाहिए कितना नहीं दिया जाना चाहिए, तो इन सब चीज़ की जानकारी और वित्तीय मापन, वित्तीय माप जो की जाएगी, ठीक है, तो वो की जाएगी और उसके आधार पर बीमित राशि को प्रदान किया जाएगा। अब जैसे मान लीजिए न्यूनतम समर्थन मूल्य है, ठीक है, अब बीमा की राशि न्यूनतम समर्थन मूल्य से कम आ रही है तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, न्यूनतम समर्थन मूल्य, ठीक है, उससे बराबर या उससे अधिक तक बीमित राशि हो सकती है कम की स्थिति में, ठीक है।
इतना ध्यान रखिएगा। और बीमित राशि को निकाला कैसे जाता है, तो राष्ट्रीय अधिकतम उपज गुणे न्यूनतम समर्थन मूल्य। अब जहाँ पर जैसे मान लीजिए बहुत सी ऐसी जगहें हैं, ठीक है, तो जहाँ पर निर्धारण न्यूनतम समर्थन मूल्य के द्वारा नहीं हो पा रहा है या ऐसा कोई मूल्य प्रचलित नहीं है, है तो सभी जगह, लेकिन इन केस अगर ऐसी कोई स्थिति बनती है तो न्यूनतम समर्थन मूल्य नहीं है तो क्या होगा कि जैसे विपणन बोर्ड और विपणन विभाग के द्वारा जो भी स्थापित मूल्य है उसके द्वारा यह अपनाया जाएगा। जो भी वह बताएगा, जितना भी रेट फिक्स करेगा उसके अनुसार चीज़ें दी जाएंगी और लोगों को, जो किसान हैं, किसानों को सेवाएं दी जाएंगी, किसानों को लाभ दिया जाएगा और लाभार्थी जो किसान हैं उनको हर तरीके से जो उनकी हानि हुई है, जो फसल की हानि हुई है, उसका कवर किया जाएगा, ठीक है। और क्या है कि जैसे बीमा केवल है, बीमा केवल परिभाषित क्षेत्रों पर ही दिया जाएगा, ठीक है। और बीमित किसान को इन्होंने जैसे परिभाषा दी है तो बीमित किसान को एक इकाई के रूप में बताया है और एक फसल के लिए, तो इस तरीके से इन्होंने परिभाषाएं इस प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के माध्यम से दी गई हैं, ठीक है। अब जैसे क्रियान्वयन की बात बोलते हैं तो क्रियान्वयन में क्या है कि कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा इसको चलाया जा रहा है और जैसे राज्यों में राज्य तकनीकी नियोजन समन्वय समिति है और जिला स्तर पर जिला समन्वय समिति है, तो इसके द्वारा यह कार्य किए जाएंगे और यह तीन साल के लिए होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्रियान्वयन जो है वो तीन साल के लिए हैं। निजी कंपनियों का चुनाव भी राज्यों पर छोड़ दिया गया है। तो जैसे अगर कोई कंपनी है, ठीक है, कोई बीमा कंपनी है, इसका क्रियान्वयन करना चाहती है तो उसका चुनाव किस पर रखा गया है, तो उन चीज़ों का चुनना जो है राज्यों पर स्वैच्छिक रूप से उनको ऑप्शन दे दिए गए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब आगे देखते हैं हम लोग प्रबंधन की जहाँ तक बात करते हैं तो देखिए प्रबंधन की जहाँ तक हम लोग बात करते हैं तो प्रबंधन में राष्ट्रीय जो राज्य स्तर पर है, राज्य स्तर पर समिति के द्वारा किया जाएगा और जिला स्तर पर जिला समिति के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। राष्ट्रीय स्तर पर निगरानी समिति की भी स्थापना की गई है। इसमें जो अध्यक्ष होंगे दोस्तों वो हैं कृषि सहयोग एवं किसान कल्याण विभाग के संयुक्त सचिव, ठीक है। तो इनके द्वारा यह अध्यक्षता की जाएगी। और जैसे जो लाभार्थी हैं तो उनमें लगभग पाँच प्रतिशत लाभार्थियों जो किसान हैं उन लाभार्थी किसानों का सत्यापन भी किया जा सकता है। राज्य, जिला, देखिए राज्य स्तर पर राज्य स्तरीय समितियों द्वारा और जिला स्तर पर जिला स्तरीय समितियों द्वारा जैसे जो सत्यापन है उसको किया जा सकता है, ठीक है, वो उनके ऊपर है।
ठीक है, और अंत में हम लोग देखते हैं कि जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है इसके महत्व क्या है। तो देखिए, महत्व की जहाँ तक हम लोग बात करते हैं तो किसानों की आय सुनिश्चितता करना कि जैसे उनकी फसल नष्ट हो रही है तो उसके एवज में उनको बीमा मिल रहा है या पैसे मिल रहे हैं, तो उनकी आय तो एक बिल्कुल कंफर्म हो रही है ना कि इतने पैसे उनको मिलने ही हैं। ठीक है, तो वो मिनिमम पैसे न्यूनतम समर्थन मूल्य के बराबर वो मिलेंगे, तो उनकी आय सुनिश्चित हो गई। दूसरी चीज़ क्या है कि किसानों की उत्पादन क्षमता का विकास करना, कि जो किसान हैं तो किसानों की उत्पादन क्षमता का विकास करना। अब सोच कर देखिए कि अगर एक किसान जो बहुत छोटा किसान है और उसकी अगर फसल नष्ट हो जाती है, या बहुत बड़ा किसान है, ठीक है, वो कई बीघों में जो, जो फसल उगाता है, अब कई बीघे एक साथ उसके नष्ट हो जाते हैं किसी बाढ़ या सूखा के कारण, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, वह अगली बार खेती करने योग्य नहीं होगा, वो कभी नहीं चाहेगा कि हम अगली बार खेती करने, सक्षम ही नहीं होगा। ठीक है, बीज के मामले में, कीटनाशकों के मामले और अन्य जो साधन हैं, सिंचाई और अन्य जो साधन हैं उनके लिए। तो ऐसी स्थिति में क्या है, किसानों को, जो किसानों की उत्पादन क्षमता है उसका विकास करना। और क्या है कि प्रौद्योगिकी क्षमता से युक्त करने में सहायता करना। जैसे बीमित राशि है तो उससे किसान अगर उनके पास पैसा रेगुलर आता रहेगा तो वो लोग भी तकनीकी की तरफ बढ़ेंगे, टेक्नोलॉजी के जो चीज़ें हैं सरकार के द्वारा चलाई जा रही हैं तो उनसे युक्त क्षमता का विकास करना और प्रौद्योगिकी क्षमता से युक्त करने में भी यह वित्तीय सहायता जो है हर तरीके से सहायता करेगी। और क्या है कि व्यक्ति का जो किसान है, जो लाभार्थी हैं, उनके सामाजिक आर्थिक स्थिति को भी बेहतर करने में सहायता प्रदान करेगा। अब सोच कर देखिए कि अगर एक ग्रामीण परिवेश में जो आय का साधन होता है वो क्या होती है, वो किसान हैं, किसानों की जो फसल है उसी से जो पैसे आते हैं वही उनकी आय का साधन होते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, अगर उनकी यह फसल नष्ट हो जाती है, उनको अगर पैसा नहीं मिलता, तो ऐसी स्थिति में उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, समाज में उनकी स्थिति और बिगड़ती जाएगी, रहन सहन स्तर भी प्रभावित होगा, जो बच्चे हैं उनकी पढ़ाई भी प्रभावित होगी और जो घरेलू आवश्यकताएँ हैं, मूलभूत आवश्यकताएँ हैं, उन पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगेगा। और लास्ट में क्या है कि फसलों का उचित दाम प्राप्ति में सहयोग करता है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। तो देखिए, फसलों का उचित दाम प्राप्ति में अर्थ क्या है कि सोच कर देखिए कि न्यूनतम समर्थन मूल्य जो हमारे यहाँ डिसाइड किया गया है, ठीक है, तो उस न्यूनतम जो एमएसपी है, तो एमएसपी के अनुसार उचित दाम उनको तो मिलेंगे ना। अब अगर फसल खराब भी हो जाती है उसके बावजूद भी उनको उचित दाम मिलेंगे, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? हर तरीके से प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना क्या करती है? किसान के आर्थिक सामाजिक विकास को बढ़ावा देने का प्रयास करती है, ठीक है। और जो किसान है, किसानों को जो उनके फसल है, फसल का बहुत अच्छी तरीके से जो उचित मूल्य है उसको प्राप्त करने में सहयोग करती है, ठीक है। तो इस तरीके से इस निबंध को आप लोगों को लिखना है। इतनी सारी चीज़ें मैंने दी हैं, कुछ अगर आपने भी कहीं से पढ़ा हो और रेलेवेंट लग रहा हो, इस प्रश्न के अनुसार रेलेवेंट लगता है, तो आप लोग बहुत अच्छी तरीके से इस ऐसे में ऐड कर सकते हैं। और ऐड करने के बाद बहुत बेहतरीन तरीके से जो आपका ऐसे है आज का प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, तो उसको आप लोग लिखिए, ठीक है। और क्या है कि जैसे जो आपका प्रस्तावना है, ध्यान रखिएगा जो प्रस्तावना है और जो आपका कंक्लूज़न है, निष्कर्ष है, ठीक है, तो इसमें अगर एक एक कोटेशन डाल देते हैं तो आपकी जो एसे है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतर हो जाता है।